हेलो दोस्त, welcome to my channel gk gs masti. World map के सीरीज में आपका स्वागत है। आज आप लोग को पढ़ाएंगे प्रमुख देशों के बीच सीमा रेखा। ठीक है, ये 10 मिनट में निपटा देंगे, 10 से 15 मिनट में प्रमुख देशों के बीच जो सीमा रेखा है इसको निपटारा कर देंगे। तो आज गयो सीमा रेखा, ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर देना। पहले हम इंडिया के पास से शुरू नहीं करेंगे, पहले दूर वाला देखेंगे, उसके बाद इंडिया पास पहुँचेंगे। तो चलो करते हैं स्टार्ट। यहाँ पर आप लोग ध्यान देना, जो देश भूख भाग करेगा, जिस पर लाइट जलेगा, वो देश ऊपर लिखा जाएगा। ठीक है, जैसे देखो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ इंडिया भूख भाग कर रहा है तो इंडिया ऊपर लिखा गया। चलो स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम देख लेते हैं कि अक्षांश रेखा देख लेते हैं। सत्तरवीं अक्षांश रेखा, फिर अड़तीसवीं अक्षांश रेखा, फिर उनचासवीं अक्षांश रेखा। ये ये तीनों रेखाएं किस देश के बीच है, पहले ये देख लेते हैं। ध्यान देना है आप लोगों को कि अक्षांश रेखा जीरो डिग्री अक्षांश रेखा पृथ्वी के बीचों बीच होता है, और ऊपर जाएंगे तो अक्षांश रेखा बढ़ेगा, नीचे जाएंगे तो भी बढ़ेगा। तो यहाँ सत्तरवीं है तो सिंपल बात है ऊपर मिलेगा, अड़तीसवीं और ज़्यादा ऊपर में मिलेगा, और उनचासवीं और ज़्यादा ऊपर में मिलेगा। तो चलो करते हैं स्टार्ट, बिना टाइम के बाइक आज निपटारा कर देते हैं अक्षांश रेखा का, सीमा रेखा का। तो चलो देखो, पहले देखते हैं हम सत्तरवीं अक्षांश रेखा। तो चलो यहाँ देखो आप लोग को हम ये टिप रहे हैं वियतनाम। अब देखो ये आपका क्या है, तो ये आपका है वियतनाम, जो ये भूख भाग कर रहा है ये आपका क्या है, तो ये है वियतनाम। और वियतनाम जो है ना उन्नीस सौ उन्नीस सौ पैंतालीस में फ्रांसीसी से आज़ाद हुआ था, यानी फ्रांसीसी का इस पर अधिकार था। लेकिन 1945 में जैसे वियतनाम आज़ाद हुआ तो वियतनाम दो भाग में बट गया था। ऊपर वाला कहलाया था उत्तरी वियतनाम और नीचे वाला कहलाया था दक्षिणी वियतनाम। ठीक है, और उत्तरी वियतनाम जो था यहाँ पर अमेरिका का ये सपोर्ट करता था, और दक्षिणी वियतनाम जो था ये साम्यवादी विचारधारा यानी रूस के सपोर्ट में था, चीन के सपोर्ट में था। ठीक है, तो ये यहाँ पर एक सीमा रेखा खींचा गया है, उत्तरी वियतनाम और दक्षिणी वियतनाम के बीच एक सीमा रेखा खींचा गया है, जिसको बोलते थे सत्तरवीं अक्षांश रेखा। तो पूछेगा सत्तरवीं अक्षांश रेखा किस देश के बीच है, तो बोलना है उत्तरी वियतनाम और दक्षिणी वियतनाम के बीच। लेकिन बाद में ये दोनों भाई तो झगड़ गया था, लेकिन बाद में जाकर उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में दोनों एक साथ हो गया था। अब उत्तरी और दक्षिणी वियतनाम ना है, अब दोनों मिलकर एक देश है। और दक्षिणी वियतनाम का ही एक पावरफुल नेता निकला था जिसका नाम था हो ची मिन। जिस प्रकार इंडिया में महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा जाता है, उसी प्रकार वियतनाम का राष्ट्रपिता हो ची मिन को कहा जाता है। याद रखना। तो सत्तरवीं समांतर रेखा उत्तरी वियतनाम और दक्षिणी वियतनाम को अलग करता है। सत्तरवीं के बाद पहुंचते हैं कहाँ पर, तो सत्तरवीं के बाद पहुंचते हैं अड़तीसवीं में। याद रखना वियतनाम की राजधानी हनोई है। कहाँ है? हनोई है। ठीक है, और अब पहुँच जाते हैं अड़तीसवीं। तो अड़तीसवीं अक्षांश रेखा हमको कहाँ मिलेगा, तो देखो ये जो टिपे हैं, तो ये जो भूख भाग कर रहा है ये है साउथ कोरिया। अब हम दिखाते हैं उत्तरी कोरिया।
ये जो भूख भाग कर रहा है अब, ये है मेरा उत्तरी कोरिया यानी नॉर्थ कोरिया। अब देखो ये दोनों देश अलग हो गया है, तो ये दोनों देश के बीच जो अलग करता है सीमा रेखा उसको बोलते हैं अड़तीसवीं समांतर रेखा। क्या बोलते हैं? अड़तीसवीं समांतर रेखा कहा जाता है। और ये पगलवा जो है उत्तरी कोरिया, ये तो जानने कहता है यहाँ पर तानाशाही शासक है, पता है आप लोग को। और ये जो दक्षिणी कोरिया है ये काफ़ी डेवलप देश है और सैमसंग जो मोबाइल है यहीं का है, दक्षिणी कोरिया का है। तो आप लोग को पूछेगा उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया को कौन अलग करता है, तो बोलना अड़तीसवीं समांतर रेखा, अड़तीसवीं समा अक्षांश समांतर रेखा ये दोनों को अलग करता है। सत्तरवीं कहाँ पर? तो उत्तरी वियतनाम दक्षिणी वियतनाम, और अड़तीसवीं समांतर रेखा उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया को अलग करता है। अब हम पहुँचते कहाँ पर? तो उनचासवीं पर। फटाक से ना सबका निपटारा कर देंगे, एकदम भोज हो जाएगा। उनचासवीं, तो उनचासवीं मिलेगा, चल जाओ अमेरिका और कनाडा। कहाँ पहुँचेंगे? तो हम लोग पहुँचेंगे अमेरिका और कनाडा। तो देखो यहाँ पर ये आपको पहले हम देश दिखाते हैं। देखो ये जो दिखाई दे रहा है ये है कनाडा, ठीक है, ये कनाडा है। और ये जो दिखाई दे रहा है ये अमेरिका है। अमेरिका देखो दो जगह है, एक जगह यहाँ पर है और एक जगह यहाँ पर है। तो मेन अमेरिका ये है और अमेरिका का जो ये राजधानी है इसको बोलते हैं अलास्का। क्या बोलते हैं? अलास्का। तो हम देख लिए हैं कनाडा और अमेरिका देख लिए हैं। अब ये दोनों के बीच क्या है? तो ये दोनों के दोनों के बीच यहाँ पर सीमा रेखा जो है इसको बोलते हैं उनचासवीं समांतर रेखा। क्या बोलते हैं? उनचासवीं समांतर रेखा। तो पूछेगा उनचासवीं समांतर रेखा किसको अलग करता है? तो ये कनाडा को और अमेरिका को अलग करता है। और ये दुनिया का सबसे शांत सीमा रेखा है, यानी दोनों के बीच में झगड़ा बहुत कम होता है क्योंकि दोनों तरफ एक ही प्रजाति के लोग रहता है। आप लोग यहीं पढ़ते हैं कि अमेरिका यहाँ पर पढ़ते हैं फाइव लेक पढ़ते हैं, ठीक है ना, फाइव ग्रेट लेक यानी पांच बड़ा झील, महान झील के बारे में पढ़ते हैं यहीं पर। क्या उसका trick है? उसका trick है होम्स। क्या है? होम्स उसका trick है। एस से तो एच से हो जाता है ह्यूरोन झील, ओ से हो जाता है ओंटारियो झील, एम से होता है मिशिगन झील, ई से होता है ईरी झील और एस से होता है सुपीरियर झील। और दुनिया का सबसे मीठे पानी का झील जो है सुपीरियर झील है। ऐसे सबसे बड़ा झील कैस्पियन सागर है जो यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है, लेकिन वो खारे पानी का झील है। तो यहीं पर पांच महान लेक है, यहीं पर आपको दिखाई देता होगा। ये है सुपीरियर झील है, ये ओंटारियो झील है, ये मिशिगन झील है और ईरी झील है, ठीक है। तो यहाँ पांच झील है। पाँच नहीं पूरा क्या? पाँच नहीं पूरा है। सुपीरियर झील, मिशिगन झील, ह्यूरोन झील, ईरी झील, ओंटारियो झील। और यहाँ जो समांतर रेखा वो क्या है? उनचासवीं समांतर रेखा। अब एक तो पूछता है एक सौ इकतालीसवीं देशांतर रेखा, एक सौ इकतालीसवीं देशांतर रेखा। तो देखो ये क्या है? अलास्का वाला भाग है अमेरिका का, और ये वाला जो है ये क्या है? तो ये है कनाडा। तो ये दोनों के बीच में यहाँ सीमा रेखा है और खड़ा लाइन जो होता है उसको बोलते हैं देशांतर। क्या बोलते हैं हम? देशांतर कहते हैं। तो एक सौ एक सौ इकतालीसवीं देशांतर रेखा जो है वो अमेरिका के अलास्का और कनाडा को अलग करता है, याद रखना है। तो एक सौ इकतालीसवीं देशांतर रेखा अमेरिका के अलास्का और कनाडा को अलग करता है। आप लोग को पता है कि ये उत्तरी अमेरिका, यहाँ पर थोड़ा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देते हैं कि उत्तरी अमेरिका के जो सबसे ऊंचा चोटी है उसका नाम क्या है? माउंट मैकिनले। क्या है? माउंट मैकिनले है। क्या है? माउंट मैकिनले है। और इसी का नाम बदल कर अभी कर दिया क्या? डेनाली। क्या कर दिया? डेनाली। तो अब डेनाली भी लिखा हुआ मिल सकता है। तो तो उत्तरी अमेरिका सबसे ऊंचा चोटी मैकिनले यानी डेनाली है, जो अलास्का में ही स्थित है। पहले ये अलास्का ये रूस का था, किसका था? रूस का था, ठीक है ना, लेकिन ये हम भेज दिया अमेरिका पास, जो पछता रहा है। तो चलो देख लिए हैं। तो पहले हम क्या देखे थे? पहले हम देखे थे, देखे थे सत्तरवीं अक्षांश रेखा जो कहाँ था? तो उत्तरी वियतनाम, दक्षिणी वियतनाम। फिर हम देखे थे क्या? देखे थे अड़तीसवीं समांतर रेखा जो कहाँ पर था? तो जो था उत्तरी कोरिया, दक्षिणी कोरिया। फिर हम यहाँ पर देखे थे क्या? यहाँ देखे थे उनचासवीं समांतर रेखा जो था कनाडा और अमेरिका के बीच, यूएसए के बीच। फिर देखे थे एक सौ इकतालीसवीं देशांतर रेखा जो था अमेरिका के अलास्का और कनाडा के बीच। इतना देख लिए हैं। अब पहुँचते यूरोप। यूरोप से भी बहुत सारा क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। देखो ये जो नज़र आ रहा है ये क्या है? यूरोप है। यूरोप में पहले लेते हैं जर्मनी और फ्रांस। ये एक दूने एक दूसरे का कट्टर दुश्मन। प्रथम विश्व युद्ध में भी जर्मनी और फ्रांस एक दूसरे का कट्टर दुश्मन था और द्वितीय विश्व युद्ध में भी जर्मनी और फ्रांस एक दूसरे का कट्टर दुश्मन था। तो पहले लेते हैं हम क्या? जर्मनी और फ्रांस को। देखो ये है फ्रांस, हम जिसको टिपेंगे देखो यहाँ ये फ्रांस हो गया जो भूख भाग कर रहा है, ये फ्रांस हो गया और ये हो गया है जर्मनी। ये क्या हो गया है? जर्मनी। तो फ्रांस और जर्मनी के बीच जो है दो ठो सीमा रेखा है, एक आपको इधर मिलेगा, एक आपका इधर मिलेगा, एक इधर मिलेगा। तो फ्रांस और जर्मनी के बीच दो गो सीमा रेखा आपको मिलेगा। क्या क्या मिलेगा तो वो बताते हैं। तो वो है, एक ठो है मैगी नोट। क्या है? मैगी नोट। तो बोलेगा मैगी नोट किसके किसके बीच सीमा रेखा है? तो बोलना है फ्रांस और जर्मनी के बीच। और एक ठो है सीज फायर्ड। क्या है? सीज फायर्ड। कैसे याद रखना है, इसका trick भी बताएंगे। तो सीज फायर्ड और मैगिनोट जो है जर्मनी और फ्रांस के बीच सीमा रेखा है। कैसे तो याद रखना, तो ये दोनों प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध में कट्टर दुश्मन था। तो याद रखना, बोलेगा मैगी खाएगा तो बोले दोनों बोलेगा नहीं खाएंगे, नहीं मैगी नोट, क्योंकि दोनों कट्टर दुश्मन है। और सीज फायर का उल्लंघन होते रहता है, यानी सीमा जो विवाद होते रहता है तो सीज फायर का उल्लंघन होते रहता है। तो याद हो गया मैगी नोट और सीज फायर ये दोनों कौन कौन देश के बीच है? तो ये हुआ क्या? ये हुआ मेरा जर्मनी और ये हुआ फ्रांस। तो बोलो एक बार और, मैगिनोट जर्मनी और फ्रांस के बीच, सीज फायर जर्मनी और फ्रांस के बीच। अब पहुंचते हैं कहाँ पर? तो पहुंचते हैं ये जर्मनी देख लो, और ये जर्मनी के बगल में यहाँ पर है पोलैंड। ये नज़र आ रहा है ना, ये मेरा क्या है? तो ये मेरा है पोलैंड। और ये दोनों के बीच में भी यहाँ पर सीमा रेखा है। तो जर्मनी और पोलैंड के बीच में भी दो सीमा रेखा है और ये दोनों भी एक दूसरे का दुश्मन था। क्योंकि हम जानते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध का जो कारण था वो था जर्मनी के द्वारा पोलैंड पर आक्रमण। तो ये दोनों भी एक दूसरे का दुश्मन था। तो पूछेगा द्वितीय विश्व युद्ध के कारण क्या था? तो जर्मनी का पोलैंड पर आक्रमण, ठीक है। अभी दोनों के बीच जो सीमा रेखा है वो क्या है? तो ये दोनों के बीच सीमा रेखा जो है वो है हिंडनबर्ग। याद रखना, पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो क्या है? हिंडनबर्ग। पूछेगा डायरेक्ट कि हिंडनबर्ग जो है किसके किसके बीच सीमा रेखा है? तो बोलना है जर्मनी और पोलैंड के बीच। और एक ठो और है ओडर नीसे या ओडर नीस, ठीक है ना। तो ओडर नीसे बोले या ओडर नीस बोले, ये हिंडनबर्ग और ओडर नीस जर्मनी और पोलैंड के बीच सीमा विवाद है, सीमा रेखा है। तो याद हो गया ना। तो बताओ, अब बता दो फटाफट, जर्मनी और फ्रांस के बीच सीजफायर्ड और मैगिनोट, और जर्मनी और पोलैंड के बीच ओडरनिस और हिंडनबर्ग। अब पहुँचते हैं थोड़ा कहाँ पर, तो पहुँचते हैं रूस और फिनलैंड के बीच। तो आपको दिखाते हैं रूस और फिनलैंड का चित्र दिखाते हैं। ये क्या है? रूस, हाथी जैसा जो है यह है रूस, और ये जो है यह है फिनलैंड। तो रूस रूस और फिनलैंड के बीच एक सीमा रेखा यहाँ पर है, यहाँ पर एक सीमा रेखा है जिसका नाम है मेनरहीन। क्या नाम है? मेनरहीन। तो डायरेक्ट पूछेगा मेनरहीन किसके किसके बीच है? तो रूस और फिनलैंड के बीच, या मेनरहीन ना लिख के कभी कभी मेनरहिम भी लिखा होता है। तो मेनरहिम किसके बीच? तो रूस और फिनलैंड के बीच। तो यहाँ पर हम कितना देखें, तो यहाँ पर देखे थे हम छः सीमा रेखा। एक क्या देखे थे? तो एक देखे थे कहाँ पर? तो ये फ्रांस था और ये जर्मनी था, ये दोनों के बीच दो सीमा रेखा था। एक तो था सीज फायर्ड और मैगीनोट। फिर ये जर्मनी और यहाँ पोलैंड के बीच दो सीमा रेखा था, वो दोनों का नाम क्या था? तो हिंडनबर्ग और ओडरनिस। फिर यहाँ पर बताए थे कहाँ, यहाँ पर बताए थे ये रूस है और ये क्या है? फिनलैंड है। ये दोनों के बीच मैनरहिन या मैनर हिम था। चलो अब पहुँच जाते हैं कहाँ पर? इंडिया के नज़दीक, और इंडिया का देखते हैं। तो इंडिया का तो आप लोग को पता ही है, ये क्या है? इंडिया, और ये क्या है? ये है पाकिस्तान। तो ये दोनों के बीच कौन है? रेड क्लिफ रेखा, पता है रेड क्लिफ रेखा। लेकिन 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 याद रखना यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो सीमा रेखा उसको बोलते हैं सर क्रीक। तो सर क्रीक भी पाकिस्तान और इंडिया के बीच है। और यहीं पर क्योंकि यहाँ पर पानी घुस गया है, यहाँ पर देखेगा थोड़ा पानी घुसा हुआ है, ठीक है, यहाँ पानी जो घुसा होता है उसको बोलते हैं सर क्रीक। और यहीं पर एक समांतर रेखा है, चौबीसवीं समांतर रेखा। क्या है? चौबीसवीं समांतर रेखा। तो चौबीसवीं समांतर रेखा भी भारत और पाकिस्तान के बीच है। तो भारत और पाकिस्तान के बीच तीन सीमा रेखा हो गया। एक हो गया आपका क्या? तो एक हो गया है रेड क्लिफ रेखा, दूसरा हो गया है चौबीसवीं समांतर रेखा, और तीसरा हो गया है सरक्रिक, जो भारत और पाकिस्तान और भारत का कौन हिस्सा? तो गुजरात वाला हिस्सा। चलो ये देख लिए हैं। अब देखो ये अफगानिस्तान है जहाँ अभी तालिबान का शासक है, और ये क्या है? पाकिस्तान है, ठीक है। तो तालिब अफगानिस्तान अफ अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच जो सीमा रेखा है उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है, आप लोग को पता है, <coughs> तो उसका नाम है डुरंड रेखा। क्या है? डुरंड रेखा है। पहले डुरंड रेखा जो था वो क्या था? भारत आज़ादी के पहले इंडिया और अफगानिस्तान के बीच था, क्योंकि पाकिस्तान तो भारत का हिस्सा था। लेकिन अब जो है ये क्या है? तो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच है। और अफगानिस्तान से पाकिस्तान को जो जोड़ने वाला दर्रा है, दर्रा डायरेक्ट पूछ लेता है, तो गोमल दर्रा और खैबर दर्रा याद रखना। पूछता है गोमल दर्रा और खैबर दर्रा किसके किसके बीच है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच। ये देख लिए हैं। लेकिन याद रखना है क्या, यहाँ पर देखो ये आपका है बांग्लादेश, और बांग्लादेश जो था ये पहले पाकिस्तान का हिस्सा था। तो इस प्रकार भारत और बांग्लादेश के बीच, भारत और बांग्लादेश के बीच भी रेडक्लिफ रेखा है, रेडक्लिफ रेखा है। लेकिन इंडिया का इधर वाला भाग और इधर वाला भाग यहाँ त्रिपुरा जहाँ पर है, बांग्लादेश और त्रिपुरा को अलग करने वाला जो लाइन है वो है जीरो लाइन। क्या है? तो जीरो लाइन भी बोलेगा तो बोलना है भारत और बांग्लादेश, और भारत में कौन? तो त्रिपुरा। अब आप यहाँ देखो ये है म्यांमार, क्या है? म्यांमार है। तो म्यांमार ये हो गया, और म्यांमार को अलग यहाँ कर रहा है इंडिया कर रहा है। तो म्यांमार और इंडिया यहाँ पर प्राकृतिक बॉर्डर है, जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है इधर पर हिमालय आके मुड़ जाता है, ठीक है। और हिमालय आके जो मुड़ता है उसको बोलते हैं अराकान योमा पर्वत। क्या बोलते हैं? अराकान योमा पर्वत। तो अराकान योमा नामक पर्वत किसके किसके बीच है? तो ये भारत और अफगानिस्तान को अलग करता है। तो इस प्रकार हम बता दिए हैं जितना इम्पोर्टेंट सीमा रेखा था। लेकिन अब बच गया चमगादड़ चीन, आपको दिखाई दे रहा है ये क्या है? तो ये देखो चीन है बड़ा जैसा, और यहाँ पर क्या है? ये इंडिया है, ठीक है। तो चीन और इंडिया के बीच, ये चीन और इंडिया के बीच जो सीमा रेखा लगता है वो सीमा रेखा का नाम क्या है? तो उसका सीमा रेखा का नाम है मैकमोहन। क्या है? मैकमोहन। तो पूछेगा मैकमोहन किसको किसको अलग करता है? तो मैकमोहन अलग करता है किसको किसको? तो करता है चीन को और इंडिया को अलग। और यहाँ पर थोड़ा आ जाए नीचे तो ये देखो ये क्या है? तो ये है श्रीलंका। तो भारत और श्रीलंका को भी कौन अलग करता है? तो भारत और श्रीलंका के बीच यहाँ पर एक जल संधि है जिसको बोलते हैं पाक जल संधि। तो पूछेगा पाक जल संधि किसको अलग करता है? तो करता है भारत और श्रीलंका के बीच। और पाक जल संधि जो जोड़ता है, इधर पट्टी है पाक की खाड़ी या इधर है मन्नार की खाड़ी, पाक खाड़ी और मन्नार की खाड़ी को जोड़ता है। अगर आप यहाँ ध्यान दें तो यहाँ पर क्या है? यहाँ पर है अंडमान निकोबार हमारा। और यहाँ पर ध्यान दो तो यहाँ पर क्या है? ये वाला जो नज़र आ रहा है, ये वाला, ये किसका हिस्सा है? तो इंडोनेशिया का हिस्सा है। ये दोनों को भी अलग करता है कौन? तो डंका डक्कन पास अलग करता है। तो इस प्रकार जितना सीमा रेखा था देख लिए। अब थोड़ा आपके सामने रख के फटाफट रिवीजन करवा देते हैं। चलो यहाँ ध्यान दो, हम पढ़े थे अड़तीसवीं समांतर रेखा किसके बीच? तो उत्तरी कोरिया दक्षिणी कोरिया के बीच। सत्तरवीं समांतर रेखा पढ़े थे उत्तरी वियतनाम और दक्षिणी वियतनाम के बीच। मैकमोहन रेखा पढ़े थे भारत और चमगादड़ चीन के बीच। फिर हम पढ़े थे जीरो लाइन जो भारत के त्रिपुरा और बांग्लादेश को अलग करता था, और भारत बांग्लादेश के बीच रेडक्लिफ रेखा भी है और पाकिस्तान के बीच भी है। तो यहाँ लिखा हुआ रेडक्लिफ जो भारत बांग्लादेश और भारत पाकिस्तान के बीच है, ये भी पढ़ लिए। फिर पढ़े थे डूरंड रेखा कहाँ है? तो पाकिस्तान अफगानिस्तान को अलग करता है। पाकिस्तान अफगानिस्तान को जोड़ने वाला दर्रा का नाम क्या है? खैबर दर्रा और गोमल दर्रा। फिर आप लोग को बताते चौबीसवीं अक्षांश रेखा, तो बताते चौबीसवीं अक्षांश रेखा जो है भारत और पाकिस्तान को अलग करता है। फिर बताए थे मैनरहीन या मैनरहीम रेखा जो है ये रूस और फिनलैंड को अलग करता है। फिर बताते हैं हिंडनबर्ग और ओडर निसे या ओडर नेस, ये जो है जर्मनी और पोलैंड को अलग करता है, ये भी बता चुके हैं। फिर आगे देखते हैं, फिर आप लोग को बताए थे क्या कि अराकान योमा नामक पर्वत जो है ये भारत और म्यांमार को अलग करता है और ये हिमालय का ही मुड़ा हुआ भाग है। सरक्रीक जो है भारत का गुजरात और पाकिस्तान को अलग करता है। मैगिनोट और सीजफायर बताए थे कि ये दोनों कट्टर दुश्मन था प्रथम विश्व युद्ध द्वितीय विश्व युद्ध में, तो मैगिनोट और सीजफायर जो है ये जर्मनी और फ्रांस को अलग करता है। उनचासवीं अक्षांश रेखा या समांतर रेखा बताए थे, यूएसए और कनाडा को अलग करता है और ये सबसे शांति सीमा रेखा है। फिर बताए थे एक सौ इकतालीसवीं पश्चिमी देशांतर रेखा अलास्का जो यूएसए का भाग है और कनाडा को अलग करता है। फिर बताए थे भारत और श्रीलंका को अलग कौन करता है? तो पाक जल संधि करता है। ये सब बता दिए हैं, तो बताओ आप लोग को फटाक से ना पंद्रह मिनट में निपटा दिए हैं, याद भी हो गया होगा। ठीक है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है। इसी प्रकार वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कर दें, दोस्तों को भी बताएं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार। थैंक्स।